दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार में गाय भैंसों को लगेगी वैक्सीन, एक महीने में दो करोड़ पशुओं को होगा टीकाकरण। जी हां, बिहार के सभी गांवों में घर घर जाकर दो करोड़ पशुओं को खासकर गाय और भैंसों का टीकाकरण किया जाएगा। इसके लिए 6 सितंबर से 5 अक्टूबर तक अभियान चलेगा। इन पशुओं को गलघोटू और लंगड़ी बुखार से बचाने के लिए एचएस और बीक्यू का टीका निःशुल्क लगाया जाएगा। इसको लेकर पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग ने सभी जिलों और प्रखंडों के लिए नोडल पदाधिकारी बनाने का निर्देश क्षेत्रीय निदेशकों को दे दिया है। विभाग ने कहा है कि पशु चिकित्सक को ही नोडल पदाधिकारी बनाना है, जो जिला पशुपालन पदाधिकारी से मिलकर अभियान की सफलता सुनिश्चित करेंगे। बड़ी खबर, खत्म हुआ इंतजार, दुर्गा पूजा इस बार पंडालों में विराजेगी माता रानी, प्रशासन से मिली हरी झंडी। जी हां, कोरोना महामारी की वजह से पिछले साल दुर्गा पूजा के समय पंडालों में माता रानी की प्रतिमा स्थापित नहीं की जा रही थी, लेकिन इस बार दुर्गा पूजा पंडाल में ही होगी। पूजा समितियां भव्य पंडाल में मां दुर्गा की प्रतिमा स्थापित कर सकती है। हालांकि इसके लिए पूजा समितियों को हर साल की तरह इस बार भी जिला प्रशासन से लाइसेंस लेना होगा। बता दें कि कोरोना की वजह से पिछले साल पंडाल में मां दुर्गा की प्रतिमा की स्थापना पर रोक लगाई गई थी, उस जगह पर कलश पूजा की गई थी। इस बार जिला प्रशासन की तरफ से हरी झंडी मिलने के बाद पूजा समितियों में उत्साह का माहौल है। पूजा आयोजन को लेकर समितियां अपने सदस्यों को सूचना दे चुकी है। कई पूजा समितियों ने मूर्ति और पंडाल निर्माण के लिए कारीगरों से बात भी कर ली है। कारीगरों को एक सप्ताह तक का समय भी दे दिया जा चुका है। बड़ी खबर, पटना का पहला डबल डेकर एलिवेटेड रोड 31 अगस्त को सीएम करेंगे शिलान्यास। साढ़े तीन लाख की आबादी को सीधा फायदा, गंगा मरीन पथ से भी जुड़ेगा डबल डेकर रोड। जी हां, पटना के पहले और बिहार के छपरा के बाद दूसरे डबल डेकर एलिवेटेड रोड का निर्माण कार्य दो दिनों बाद शुरू हो जाएगा। इसका शिलान्यास इकतीस अगस्त को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार करेंगे। कारगिल चौक पर इसका शिलान्यास कार्यक्रम होगा। पथ निर्माण के अपर मुख्य सचिव अमृत लाल मीना के मुताबिक इसे तैयार करने का लक्ष्य तीन साल का रखा गया है। कारगिल चौक से पीएमसीएच होते हुए साइंस कॉलेज तक बनने वाले डबल डेकर फ्लाईओवर में दो फ्लोर होंगे। एक फ्लोर पर आने वाले तो दूसरे फ्लोर से जाने की व्यवस्था होगी। फ्लाईओवर में तीन जंक्शन बनाए जाएंगे जो कारगिल चौक, कृष्णा घाट व एनआईटी मोड़ के नजदीक होंगे। साथ ही रोड की connectivity Kargil Chowk, PMCH, Krishna Ghat, NIT, law college और महेंद्रू से होगी।
बड़ी खबर, लगातार बारिश से उत्तर बिहार में नदियां बोराई, एक दशमलव पच्चीस लाख आबादी प्रभावित, बगहा में 200 से अधिक घरों में घुसा पानी। जी हां, बीते 48 घंटों से नेपाल व उत्तर बिहार के जिलों में हो रही बारिश से नदियां बोरा गई है। नदियों में बढ़ते जलस्तर के कारण शनिवार को पश्चिमी चंपारण व मिथिलांचल के कई गांवों में बाढ़ का संकट खड़ा हो गया है। लोग एनएच व रेल ट्रैकों जैसे ऊंचे स्थानों पर शरण ले रहे हैं। बगहा में गंडक का तांडव जारी है। शहर के आधा दर्जन वार्डों के 200 से अधिक घरों में गंडक का पानी घुस गया है। बरैया में चंपारण तटबंध पर गंडक का दबाव बढ़ गया है। पूर्वी चंपारण के आधा दर्जन प्रखंडों की सत्तर हजार आबादी बाढ़ से प्रभावित है। मोतिहारी सीवर का सड़क संपर्क लगातार दूसरे दिन भंग है। सुगौली शहर इलाके में सिकरहना का पानी पहुंच गया है। सीवर सीतामढ़ी एनएच 104 पर भी कई जगह बाढ़ का पानी चढ़ गया है। दरभंगा के हाईघाट प्रखंड का जिला मुख्यालय से सड़क संपर्क भंग हो गया है। मधुबनी के मधेपुरा में पच्चीस हजार की आबादी बाढ़ से घिर गई है। उधर समस्तीपुर में गंगा नदी का जलस्तर पिछले 48 घंटे में 5 सेंटीमीटर बढ़ गया है। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना से मौत का सिलसिला फिर से शुरू, देखिए ताजा आंकड़ा। जी हां, बिहार से कोरोना संक्रमण के 21 नए केस मिले हैं। ये सभी मामले 13 जिलों से मिले हैं। सर्वाधिक कोरोना संक्रमित नवादा और दरभंगा से मिले हैं। इन दोनों जिलों से तीन तीन संक्रमित मिले हैं, जबकि पटना, भोजपुर, सहरसा और समस्तीपुर से दो दो, जबकि बेगूसराय, भागलपुर, मधेपुरा, रोहतास, शिवहर, सीतामढ़ी, वैशाली से एक एक संक्रमित मिले हैं। स्वास्थ्य विभाग ने सोमवार को जारी रिपोर्ट में बताया कि राज्य में गुरुवार शुक्रवार को कोरोना के कुल एक लाख सत्तर हजार एक सौ अंठानवे टेस्ट किए गए, जिनमें 21 रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। विभाग के अनुसार बीते 24 घंटे में 11 लोग स्वस्थ हुए हैं। राज्य में अब कोरोना के एक्टिव केस घटकर 114 रह गया है। वहीं बीते 24 घंटे में कोविड से दो लोगों की मौत भी हो चुकी है। अगली बड़ी खबर, पूरे देश में फिर से लग सकता लॉकडाउन। भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना से 500 ज्यादा लोगों की मौत। देश के लगभग हर राज्य में लॉकडाउन समाप्त हो चुका है, लेकिन पिछले 24 घंटे में कोरोना के जो आंकड़े सामने आए हैं वह रोंगटे खड़ा कर देने वाले हैं। पिछले 24 घंटे में भारत में कोरोना संक्रमण के छियालीस हजार सात सौ उनसठ नए मामले सामने आए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना से पिछले 24 घंटे में 509 लोगों की मौत भी हो चुकी है। इन मौतों के बाद अब देश भर में कोरोना से मरने वालों की संख्या बढ़कर चार लाख सैंतीस हजार तीन सौ सत्तर तक पहुंच गई है। अगर कोरोना संक्रमित का यह आंकड़ा ऐसे ही आते रहे तो देश में एक बार फिर से लॉकडाउन की ओर बढ़ सकता है। अभी हाल ही में बिहार सरकार ने लॉकडाउन के खत्म होने की घोषणा की है। इसके बाद से सभी सार्वजनिक धार्मिक स्थलों को पूर्ण रूप से खोल दिया गया है।
स्कूल कॉलेजों भी खोल दिया गया है। देश भर में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच केंद्रीय गृह मंत्रालय ने राज्यों से यह सुनिश्चित करने को कहा है कि आगामी पर्व त्योहार के मौके पर ज़्यादा भीड़ भाड़ एक जगह पर इकट्ठा न हो। वहीं गृह मंत्रालय ने राज्यों से कोरोना संक्रमण के मामलों की निगरानी रखने की भी एडवाइजरी जारी की है। पटना महावीर मंदिर को बड़ी ज़िम्मेदारी, अयोध्या में अस्पताल खोलने का मिला प्रस्ताव। जी हाँ, पटना स्थित महावीर मंदिर को बड़ी ज़िम्मेदारी मिली है। महावीर मंदिर न्यास को अयोध्या में गरीब तबके के लोगों के लिए महावीर कैंसर संस्थान या अन्य कोई जनोपयोगी अस्पताल खोलने का प्रस्ताव मिला है। यह प्रस्ताव अयोध्या नगर निगम से आया। नगर निगम आयुक्त विशाल सिंह ने इस बारे में महावीर मंदिर न्यास के सचिव आचार्य किशोर कुणाल से संपर्क किया है। नगर आयुक्त और नगर निगम के अन्य अधिकारियों ने इस प्रस्ताव के साथ फोन पर आचार्य किशोर कुणाल से बात की है। बड़ी खबर, केवल छह सौ रुपये में कर आए राजगीर की सैर, पटना में शुरू हो गई है बुकिंग। जी हाँ, कोरोना की दूसरी लहर थमने के बाद बिहार में सैर सपाटे के शौकीनों के लिए अच्छी खबर है। अनलॉक छह के तहत राज्य के तमाम पर्यटन स्थलों को पूरी तरह से खोल दिया गया है। यहाँ सुबह दस बजे से लेकर शाम के पाँच बजे तक की सैर की जा सकती है, लेकिन इन स्थानों की सैर के दौरान कोरोना कॉल का पूर्ण रूप से पालन करना होगा। नालंदा पुरावेश, नालंदा विश्वविद्यालय, विश्व शांति स्तूप, घोड़ा कटोरा, सोन भंडार गुफा, वेन वन, राजगीर रोपवे आदि पहले की तरह खोल दिए गए हैं, लेकिन बिना मास्क किसी पर्यटक को पर्यटन स्थल पर प्रवेश नहीं दिया जाएगा। पर्यटन विकास निगम के टूर पैकेज से राजगीर, नालंदा और पावापुरी की सैर की जा सकती है। इसके लिए पर्यटकों को बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम के आर ब्लॉक स्थित कार्यालय के काउंटर से टूर पैकेज की बुकिंग करनी होगी। इसके लिए छः सौ रुपये प्रति व्यक्ति शुल्क निर्धारित किया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में इंजीनियर की गाड़ी से मिला 18 लाख केस, आचार संहिता उल्लंघन का केस दर्ज, पंचायत चुनाव को लेकर चल रही थी गाड़ियों की जांच। जी हां, दरभंगा के ग्रामीण कार्य विभाग के अधीक्षण अभियंता अनिल कुमार की गाड़ी से पुलिस ने 18 लाख रुपए नकद बरामद किए हैं। मुजफ्फरपुर हाजीपुर एनएच पर कुढ़नी थाना की पकौली ओपी पुलिस ने पंचायत चुनाव के मद्देनजर की जा रही वाहन जांच के दौरान अधीक्षण अभियंता की गाड़ी रोकी थी। नकदी गाड़ी की डिक्की में बैग में रखी हुई थी। अधीक्षण अभियंता और उनके चालक से लंबी पूछताछ की गई। पुलिस ने चुनाव आचार संहिता उल्लंघन के आरोप में एफआईआर दर्ज कर अभियंता व चालक को पेयर बांड पर छोड़ दिया है। अगली बड़ी खबर, कपिल शर्मा के शो में नजर आएंगे लालू के लाल, पार्टी कार्यालय पहुंचे तेज प्रताप ने कहा, शो की टीम ने साधा था संपर्क, अगर फ्लाइट का टिकट भेजते हैं तो जाऊंगा। जी हां, लालू प्रसाद के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव अब कॉमेडी किंग कपिल शर्मा के शो का हिस्सा हो सकते हैं। उन्होंने शो में जाने के लिए शुरुआती रजामंदी दे दी है। सोनी टीवी के popular the Kapil Sharma show के नए सीजन में तेज प्रताप दिख सकते हैं। शनिवार को तेज प्रताप ने बताया कि शो के लोग अगर फ्लाइट का टिकट भेजते हैं तो गेस्ट बनने के लिए तैयार हूं।
अगली बड़ी खबर, बक्सर से चौथे दिन चिनूक ने भरी उड़ान, भारत माता के जयघोष से गूंजा इलाका, हेलीकॉप्टर देखने वालों की उमड़ी भीड़। जी हाँ, राजपुर प्रखंड के मानिकपुर हाई स्कूल में इमरजेंसी लैंडिंग के चौथे दिन शनिवार को तकनीकी खराबी दूर होने के बाद वायुसेना के हेलीकॉप्टर चिनूक ने उड़ान भरी। चिनूक यहां से बिहाटा के लिए रवाना हुआ। इस दौरान स्कूल के चारों ओर सैकड़ों की भीड़ इकट्ठा हो गई। हेलीकॉप्टर के उड़ान भरते ही हाथों में तिरंगा लिए लोगों ने एक सुर में भारत माता की जय के नारे लगाए। बड़ी खबर, बिहार में छात्रों को तीन साल की छात्रवृत्ति अब एक साथ मिलेगी, ऐसे करे आवेदन। जी हां, बिहार के अनुसूचित जाति, जनजाति तथा पिछड़ा तथा अति पिछड़ा वर्ग के लाखों छात्रों को पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना का लाभ अब आसानी से मिल सकेगा। इसके लिए उन्हें नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पर आवेदन की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। शिक्षा विभाग ने एनआईसी की मदद से बिहार का अपना ऑनलाइन पोर्टल तैयार कर लिया है। शुक्रवार को इसे लॉन्च करने के मौके पर शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि केंद्र सरकार के एनएसपी पोर्टल पर आवेदन करने की निर्भरता के चलते यह योजना तीन चार साल से लंबित चल रही थी। गरीबी तथा पिछड़े वर्ग के मेधावी छात्रों को छात्रवृत्ति के लिए इंतजार करना पड़ रहा था। एनआईसी द्वारा पोर्टल तैयार कर देने से यह इंतजार खत्म हो जाएगा। वर्ष 2019-20, 2020-21 और 2021-22 तीन साल के लंबित छात्रवृत्ति योजना के लिए एक साथ आवेदन किया जा सकेगा। गरीब घर के बच्चों को अब समय पर छात्रवृत्ति की राशि मिल पाएगी। दूसरे राज्य भी इस पोर्टल का अनुसरण करेंगे। पोर्टल पर निबंधन व आवेदन के एक माह के अंदर ही राशि मिल जाएगी। शिक्षा विभाग के मदन मोहन झा सभागार में आयोजित भव्य समारोह में इस पोर्टल यानी कि W W dot P M S online dot Bihar dot N I C dot in को विद्यार्थियों के लिए लोकार्पित करते हुए शिक्षा मंत्री ने घोषणा की कि इस पोर्टल पर निबंधन व आवेदन के एक माह के अंदर डीबीटी के माध्यम से राशि लाभार्थियों के खाते में चली जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार के यात्रियों को मिलेगी अब सुविधा। जल्द रात के दो बजे तक सड़कों पर दौड़ेगी सिटी बसें, सर्वे के बाद प्रस्ताव तैयार करेगा विभाग। जी हां, आने वाले दिनों में राज्य के बड़े शहरों में देर रात तक सिटी सर्विस की बसों का परिचालन होगा। एक से दूसरी जगह तक आने जाने के लिए बस सेवा अगले माह से शुरू होने की उम्मीद है। परिवहन विभाग के निर्देश पर इस संबंध में तैयारी शुरू कर दी गई है। अधिकारियों के अनुसार इस सेवा को शुरू करने के लिए अध्ययन किया जा रहा है। देखा जा रहा है कि देर रात यात्रियों की भीड़ किन सड़कों पर अधिक है। सर्वे के बाद विभाग की ओर से एक प्रस्ताव तैयार होगा कि किन रूटों पर यात्रियों की भीड़ देर रात तक रहती है। अगली बड़ी खबर, बिहार के इन 16 जिलों के किसानों को बड़ी राहत, यास तूफान से बर्बाद हुई फसल की भरपाई करेगी सरकार, ऐसे करे आवेदन। जी हां, बिहार में मई के अंतिम सप्ताह में आए यास तूफान से जिन किसानों की फसल बर्बाद हो गई, सरकार उसकी क्षतिपूर्ति करने जा रही है। 16 जिलों के 102 प्रखंडों के तेरह पंचायतों के किसानों से क्षतिग्रस्त फसलों के लिए कृषि इनपुट अनुदान योजना का लाभ लेने को 12 सितंबर तक आवेदन मांगे हैं। कृषि इनपुट अनुदान सभी पंजीकृत रैयत व गैर रैयत किसान को दिया जाएगा। दोनों तरह के किसानों को आवेदन ऑनलाइन करना होगा। क्षतिपूर्ति के रूप में न्यूनतम एक हजार रुपये दिए जाएंगे। असिंचित फसल क्षेत्र के लिए अड़सठ सौ रुपये, सिंचित क्षेत्र के लिए तेरह हजार पाँच सौ और शाश्वत फसल यानी कि गन्ना आदि सहित के लिए अठारह हजार रुपये प्रति हेक्टेयर का अनुदान दिया जाएगा। जानकारी के अनुसार पटना, भोजपुर, बक्सर, अरवल, पश्चिमी चंपारण, वैशाली, दरभंगा, मधुबनी, शेखपुरा, लखीसराय, खगड़िया, सहरसा, मधेपुरा, पूर्णिया, अररिया और कटिहार जिले के लोग हैं। किसान को कृषि इनपुट अनुदान में किसी तरह की दिक्कत न हो, इसके लिए कृषि विभाग ने हेल्पलाइन बनाई है। Toll free number one eight double zero one eight zero one double five one अथवा अपने जिला कृषि पदाधिकारी के यहाँ संपर्क कर मदद मांगी जा सकती है। आवेदन के लिए कृषि विभाग की वेबसाइट लिंक दिया गया है। किसी जिला के किस प्रखंड और पंचायतों के किसान पात्र हैं, इसकी सूची भी डीबीटी पोर्टल पर अपलोड कर दी गई है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में अभी सभी मास्क का उपयोग करते हैं या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।